आज किस वीडियो यह जो वीडियो होने वाला यह बहुत इंबॉडटन वीडियो होने वाला क्योंकि यहां पर मैंने आपको biological classification, plant kingdom, animal kingdom and morphology of flowering plants के जितने भी NCRT based examples हैं मैंने individually भी बनाया था लेकिन अब आपका exam pass आ रहा है तो बहुत सारे नए student भी जुड़े हुए हैं तो यह देखो chapter 2 biological classification फिर plant kingdom फिर animal kingdom हमारा and morphology of flowering plant यह चार chapters के जितने भी NCRT based आपके examples हैं सारे tricks मैं एक साथ आपको यहां पर अभी आपको बताऊंगा ठीक हैं तो मैंने पहले बताया था जैसे बताया लेकिन यह चारो एक साथ इसलिए कर लिया कर दिया हो ताकि आपको अगर आप एक वीडियो यह देख रहे हैं नए student है तो आप कम से कम 10 से 12 question तो आप मान लो तो कोई बात ने लेकिन आपको प्रॉब्लम होती ही याद करने में तो आप यह trick देख सकते हो आपको पक्का याद होगा और ऐसा करना वीडियो देखने के बाद आप question प्रैक्रिस कर देना नहीं भूलोगे और पक्का है कि examples एक पर याद हो जाएंगे तो आप exam में सही कर सकते हो मेरा WhatsApp नमर का description में मिल जाएगा तो देखना आ गया अब RSV Taker पे तो RSV Taker का यह important है कि five kingdom classification was given by RSV Taker NCRT में यह दोनों scientist का नाम दिया हो है तो आपको याद रखना जरूरी है अब उन्होंने उनका जो classification का basis था क्या-क्या था यह बहुत important है यहां से question आ सकता है तो आपको यह पांच classification उन्होंने दिया था तो आपको ध्यान में रखना RBC proper name RBC red blood cell proper name यह एक ट्रेक है RBC proper name जहा NCR रखना nutrition mode of nutrition आप ऐसे याद को सकता है अब देखते हैं अब NCRT ने यहां आपको चारों का यह पांचों का difference बताया है तो आप पढ़ोगे समझ में कोई ट्रीक नहीं है फिर चलते हैं kingdom onera में तो kingdom onera में bacteria का shape के बारे में बताया तो यहां पर भी आपको ध्यान रखना focus नोड यह basic है यह से में कोई ट्री रही है rod rod shape example bacillus ध्यान ऐसे पर रख सकते हो या फिर रभ रभ ने बना दी जो डी ऐसे कॉमा कॉमा shape vibrio example इसका होता विब्रियो कॉलरी तो कॉमा shape example है विब्रियो अगा ट्रीक देखना cv spiral as for spiral as for spirula complete अब है आर्की बैक्टेरिया archivacteria को बताएगा है कि हास evity में रहते हैं जीसे की salty area में जो रहते हैं उनको हम hailophyll बोलते हैं hot spring में जो रहता है उसको हम thermo acidophil बोलते हैं और mass area में जो रखता है उसे हम methanoson बोलते हैं तो m से mass area, m से methanoson होट में टी आता है तो टी से थर्मोच्टेवाइल और आपको एक ध्यान अपना सॉल्ट सॉल्टी एरियम जो रहता है उसे हम बोलता है है इसारे एक्जांपल एंसी यह फिर चलते हैं यू यू बैक्टरिया में तो यू बैक्टरियम की बहुत अच्छा है जहां पर 2-3 मतलब टेक टेक मतलब ऐसे इसका मतलब अगर आपने मेरा पहले वीडियो देखा तो आपको पता है मैं 2-2 क्यू कैसे लिखता हूं है तो मतलब दो बाटी आएगा और सी क्यू मतलब तीन बश्यू मतलब टेटनस टी टाइफाइट सी फ़र कॉलरा और सी सी फ़र साइटर स्केंगर यह सारे ड्रीज आपको याद रखने जरूरी है आपको डाइटम और गोल्डगे अल्की यह पर क्राइजोफाइटि नहीं आधि लें तो॔र यह च्छाश लेट प्रेएंग तो यह बहुतuno आपको और और की हुआखे। में एक छोड़ा शुर्य चुर्णायध था था तफ ग्रेड आपके ग्रेड़िंग होती है एक प्र 1911 Marx कि एकजाम यह gångलयो कि इसी टीचर भात्यट के पर लुए प्रणाय अडिकर न्याय देus है इसको यह कौन से special क्या होता है कि इसमें special character क्या है? रेड कलर का, red dino flatulate, इसको हम बोलते हैं red dino flatulate इसे हम, इधा समय आपको आया, अब देखो आगे Euglenoid, Euglenoid में example है Euglena, Euglenoid के example है आपका Euglena अब हम चलते है protozoan में तो protozoan में यहां पे different types यहां पे दिया हुआ है जहां पे पहला है amoeboid, protozoan, flacillated, sporozoan, ciliated तो amoeboid में ही protozoan के example होगा amoeba, intamoeba amoeboid में नाम amoeba करके आ रहा है तो इसके example amoeba और intamoeba amoeba दोनों में है, तो कोई इसका trick नहीं है, simple ही सबजना आपको flacillated के example है, trypanosoma, trypanosoma से disease cause होता है, यह से हम बोलता है sleeping sickness तो आपको धियान रखना है, आपने class 10th में आपका subject होगा, SST, social science का बोलते हैं sleeping sickness, sleeping sickness cause by trypanosoma, यह भी NCRT में धिया हो, धियान रखना है sporozoan होगा example, plasmodium, ciliated protozoa का paramecium ciliated यह आपको अगर exam याद रखना है, याद रखो नहीं तो छोड़ा से trick बताता है, एक song आया था, तेरा फितूर जब से चड़ गया रहे तो वह song का lyrics ठोड़ा change करते हैं यह आपे, तेरा फितूर सर पे चड़ गया तेरा फितूर सर पे चड़ फिर picture, यह movie थी, picture, movie को बूलते हैं इस movie का song था, picture था था, तो तेरा फितूर सर पे चड़ गया चड़ तक ही यह आज रखना है, picture तुर टी किसके अग्जाम्पल का प्लाज भी स्पॉरोजोण के एकजाम्पल आ है प्लाज्मो टी जो फिर विए अपिसे याद रख सकते हो अगर बेसिक ऐसे पड़ की पड़ोगा तो आपकी मर्जी आप क्या आद रखना है अब यहां बहुत important है यहां पर classes of fungi में हम चल रहे है classes of fungi में तो fungi के चार classes हैं तो आपको याद रखने हैं यह A.B. Develius is playing A.B. Develius is South African बहुत famous cricketer है शाइद ही किसी को नहीं पता होगा इनका ना तो A से S-Comycetes, B से Bacidomycetes, D से Deuteromycetes, Phycomycetes S-Comycetes को हम sac बोलते हैं A, SC को रियरेंज कर दो S, A, C इसलिए S-Comycetes को जाना था, sac B से Bacidomycetes, Bacidomycetes को हम बोलते हैं Bracket fungi और Puffball D से Deuteromycetes Dim याद रहां Dim important है यह सब ठीक है तो Deuteromycetes को हम याद कर सकते हैं Dim मतलब आये imperfect फंजाए और Phycomycetes को अलगल फंजाए बोलते हैं अब एक एक्जामपल तो आपको पहले ऐसे याद रहना A, B, Divilius playing, S-Comycetes, Bacidomycetes और Deuteromycetes and Phycomycetes अब आप वो ध्यान में ऐसे चार याद कर लिया तो चारों के नीचे लिखना Cal, Can, क्या? Can, Superman, Cat, Ram Can, Superman, Cat, Ram Cat, Billy, Ram, Bhagwan, M, R यापकी किसी का नाम से Cat, Ram, Ram अगर Ram आपको पता है Ram, Rom, Phone का जो होता है ऐसे ब्याद रख सकते हो Can, Superman, Superman में Superma है एसे एड किया यह एड ट्रिक में नहीं आएगा Can, Superman, Cat, Ram Can मतलब यह Claviceps, Aspergillus, Neurospora यह देखो सब में AAR है तो थोड़ा ध्यान रखना होगा तो कैसे आप याद रख से तो यह भी बताता हूँ तो जाहिर सी बात है यह Ascomycetes है तो ASC Ascomycetes है तो इसका एक्जामपल में जो A आएगा Can जैसे है तो इसका भी नाम ऐसे ही होगा AS से स्टार्ट होगा Aspergillus Ascomycetes के एक्जामपल में Can तो होगा Claviceps, Neurospora और A से Confusion होगा कि A से आगे भी बहुत सारा नाम है तो आपको कैसे ध्यान रखना है तो Ascomycetes में A S है Ascomycetes तो इसका एक्जामपल में भी A जो आला जोगा A के साथ S हैगा Ascomycetes Ascomycetes के एक्जामपल Aspergillus ठीक है Superman से S से आपका हो गया यह देखो इसमें आपको यह है कि U से यूश्टी लगो कि ब्रैकेट में आपको पढ़ना है Smut Smut यह disease भी एक cause करता है आप या फिर इसे आप हम कभी-कभी बोलते है Smut फंजाई भी बोलते हैं और आपको पक्सीनिया से P से पक्सीनिया आरसे से हम रष्ट फंजाई बोलते है ध्यान रखने एक ही चीज़ है कि Mushroom का Name है Agaricus Agaricus तो A से Agaricus तो इसमें A से ध्यान रखना आपको Agaricus को Mushroom यह Common Name Agaricus Mushroom का नाम है Agaricus तो Mushroom का हो गया यह जो मैंने दो-दो का पार्ट आना एक ही चीज़ है अलग-अलग चीज़ नहीं है UST Lego को Smut फंजाई Paksinia को Rust फंजाई S से Smut U से UST Lego P से Paksinia R से Rust फंजाई जाही हो गया M से Mushroom और A से Agaricus ऐसा ध्यान रखो एक दोबार पढ़ोगा समझ में आ जाएगा अब Cat चलते हैं Can Superman हो गया Man ऐसे याद रखना N से कुछ नहीं है सुपरमा याद रख सकते हो अगर इतना कन्फ्यूज होगा Cat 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 तो आप कर सकतो वाईरे mãoले टॉपिक में क्या है तो वाईरे सले टॉपिक में बहुत सारे सिंधिस के नाम है तो जो कि कन्फ्यूस करते हैं तो आप याद रख सकते हो पी एकसे थित् satisfy और पीवी सिंधू बेस्ट फॉर्ड ओ से एडे बेस्ट thank पिवी सिंधू तो जानते हो, चैंपियन है इसमें इंडियन टेनिस में, यह धियान रखना है कोई उनका बेस फ्रेंट है, जो कि यह जिसका मतलब B से Bizarric Scientist का नाम है, P से Paster Scientist का नाम है, S से Stanley Scientist का नाम है, kyse Ivanos का नाम है तो आपको Bizarric Scientist का नाम है, P से Paster याद रखना Scientist, S स्टेंले रखना और I से Ivanos का नाम है यह बाड़ी वाले जो हैं यह characters है, इन्होंने सबसे पहले describe किया था एक तो उन्होंने उन्होंने जो डिस्क्राइब किया था एक infectious living fluid किया था और बिजर्निक ने उनका नाम दे दिया था contagium vivum fluidum तो F से fluidum अगर आपको बॉय यह सॉरी best friend याद रहे तो B से बिजर्निक और F से fluidum तो बिजर्निक फ्लुटम तो बिजर्निक ने क्या दिया था contagium vivum fluidum complete होगा पास्चर PV V for venom तो पास्चर ने दिया था वाइरस का नाम जिसका मतलब उन्होंने किया था ने वाइरस विच मिन्स वैनम और पोईजनल फ्लूट स्टैनले ने सबसे पहले उसको crystallize किया था एसे स्टैनले और सी से crystallize और इमवनवश्की ने नाम जिया था टॉमेको वजयक वाइरस को इसका वर खिया था इमवनवश्की ने टॉमेको टॉमेको नहीं टॉमेको वाइरस तो चलते क्या है बेस्ट फ्रेंड और पी वी सिंदू इस इस पी वी सिंदू इद चैंपियन इंडियन टेनिस वी से भीजरनिक फ्लूटम मतलब कॉंटाग्यम वाइबं फ्लूटम पी वी से पास्चर वी से वेनम एस स्टैनले ने क्रिस्टलाइज कर रोगा आई टी का मतलब आई से उनस की टी से टोबैको मुजयक वाइरस बहुत इंपॉर्टन है उसके वाइरोड के बारे में तो वाइरोड का एक साइंटिस ए टी ओ इनर यह इंपॉर्टन है इसका साइज वाइरस से कम होता है और यह एक डिजिस्ट काॉस कहता है पोटेटो स्पिंडल ट्यूब का पार्ट होता है फोर ब्रेंड मीट ब्रेंड हिंड ब्रेंड वहाँ पे इंसेफलों भी होता है बेसल पार्ट होता है तो आपको इंसेफलों से फील करना ब्रें का बारे में तो यह एक डिजिस्ट कॉस करता है कि इसमें तो इसी को हम बोलते हैं मैड काउड डिजिस कैट इंसानों में नहीं होता ध्यान रखना ये चीजद इंसान में जो डिजिस होता है हम बोलता है smashed और जाकल्ब डिजिस में इसी प्राइएंस्ट के वजहोए से जो में उपर जोगा बोलेंगे और उप्पेसरा में अंगया जेकॉभी सिस्भाव डिजीजि Noch मोला अब lichen है, lichen में कोई टरीक नहीं है, बट थोड़ा मैंने लिख दिया, कि यह सिंबाटिक एससे अलगी और फंजाए का, जो alkyl component है, उसे हम phycobion बोलते हैं, study of alga is also phycology भी बोलते हैं, अब फंगल के study को mycology बोलते हैं, तो ऐसे आपको धियान रखना है, alga component phycobion, और यह mycobion, और यह बहुत important, यहां से question आए हुए हैं, तो आपको धियान रखना है, कि यह बहुत अच्छे biological pollution indicator होते हैं, sorry, they are very good pollution indicator, और एक और वड़ा है, कि they do not grow in polluted area, जो area में pollution है, तो वहाँ पे generally like and grow नहीं होते हैं, यह point धियान रखना है, they are very good pollution indicator, and they do not grow in polluted area, पहला आपका है कि size job algae, size job algae में पहला आपका ट्रीक है कि mcfuscv, मतलब मैं चला finally uscv लेगा, कि आपने कहीं job के लिए apply किया, आप USA, आपने USA को US में apply किया है, और अगर आप job चाहिए, तो आपको CV की जरूत होती है, तो मालो आप जब finally जाओगे, तो आप बोलोगे अपने किसी friend को, मैं चला finally us, मैं चला finally uscv, cv लेके जाओगे, m for microscopic, f for filamentous, c for colonial, यह size हो गया algae का, अब इसके example नहीं, तो microscopic example है, clamidobina, जो की, यह unicellular होता है, और flamintous के दो example, eulothrix and spirogara, और यह colonial walbox, यह होता है, आपका size drop algae, अब यहाँ, trick तो नहीं है, एक दो point है, एकसे example है, यहाँ से question बहुत बार आया है, और in future भी आ सकते हैं, तो दो आपका algae example है, unicellular, chlorella and spirulina, यह example है, तो यह generally space traveler लोग use करते हैं, तो rich in proteins and used as a food supplement even by space traveler, यहाँ से important question यह आया हुआ है, दूसरा आपका gelidium and gracilaria, यह help, इसके, इससे हम है, ice cream and jellies को prepare करते हैं, with the help of this, jelly diam and gracilaria, यह भी धियान रखना आपको, डोनो ice cream and jellies बनाने में, अब आपका, देखो, ऐसा तो red algae, brown algae, और green algae, जो है, उसके example आगे है, उसके classes में, लेकिन यह दो point और दिया हुआ था, NCRT में, तो यह important है, algin and keragene, तो यह algin brown algae होता है, और keragene red algae होता है, उसको आप कैसे याद करोगे, A, A के बाद आता है, B, A, B, A for algin, B से brown algae होआ, और आपको, यह keragene, keragene, R, red algae, C, R, भियान रखना यह, C, R, आपके class में, C, R होता है, class representative, C, R, Christiane, R, Ronaldo, S, F, भियान रखना दो, C से keragene, R से red algae, यह दो example है, यह NCIT में दिया हुआ है, तो आपको याद करना जुरूरी है, आप चलते है, sexual reproduction in algae, algae में sexual reproduction को तीन method बता है, isogammy, and isogammy, or ugammy, example है, अब यहाँ पर इसका trick आपको समझना है, तो इसका trick है, for one reason, I support you American University, मालो, कोई American University में किसी चीज़ के लिए, कोई लडाई हो रहो गई, वो अब precedent को अपना solution बताने के लिए गया है, कि लडाई कैसे हुआ, कुछ भी समझ लो, तो अब आपको उनका जो precedent है, वो उन्हें support करेंगे, तो support करने के बाद क्या बोलेंगे, तो उनका precedent का एक sentence आएगा, कि for one reason I support you American University, यह hypothetical story है, मैं इसलिए बता रहा हूँ, तो कि आपको ऐसे याद हो सकता है, अगर आप MCU practice कर लोगे, कि क्या है इसका मतलब, तो college वाले गए precedent के पास, तो precedent को से, precedent सब कुछ उससे सुना होगा, उसकाद precedent ने एक word बोला, sentence, कि for one reason I support you American University, for one reason I support you, for one reason I support you American University, जहां पर O का मतलब है U-gamy, I का मतलब Isogamy, और A का मतलब N-Isogamy, and full form F से Fucas, V से Walvox, S से Spirogyra, U से Eulotrix, and U R Euro, Eudorina, Eudorina, New NCRT में यह include किया गया है, Eudorina, Eudorina, यह NCRT में पिसे भी लिया गया है, इसका साथ साथ ही एक example Clamidomonas का है, जिसमें कि आपको दिया गया है, दोनों इसमें पताए कि, Isogamy भी होता है, N-Isogamy, लेकि क्या है कि Clamidomonas Isogamy में आएगा, जिसका मतलब यहां पर है कि, दो gamit का fusion होंगा, और वो जो gamit होंगे, वो क्या होंगे, फ्लेजलेटेड होंगे, और similar in size होंगे, यह महलों आपके दो similar in size है, और इसमें फ्लेजला है यह, तो यह Clamidomonas Isogamy fusion of two gamit और जो gamit होंगे उसमें फ्लेजला होंगे, फ्लेजला हो फ्लेजलेटेड हैं, similar in size, लेकिन यहां पर बताए कि, कि some species of Clamidomonas and Isogamy type का भी रप्रोडेशन शो करते हैं, कि कुछ ऐसे species in Clamidomonas की NCIT में है दिया हुआ, तो Isogamy होगा लें कुछ species of Clamidomonas and Isogamy होगा, जहां पर fusion of two gamit of dissimilar size, एक ऐसे size माल लो, एक यह size, यह dissimilar size में fusion हो गया, यह है आपका हो गया, अब प्रोडक्सन, अब देखो, अब इसका classes, algae classes बहुत important question है, यहां से बहुत बार question, बहुत important topic है मतलब, और बहुत बार question है, तो आपको ध्यान में रखना है इसका यह classes PCR technology, PCR technology है, polymerase chain reaction बहुत common, और आप लोगों के भी नीट में पढ़ना है, biotechnologist levels में, तो PCR से याद रहा है, प से Pheophyce, C से Chlorophyce, R से Rodophyce, अगर यह भी याद नहीं होगा, तो CR Cristiano Ronaldo और वो पोर्तगाल टीम में के हैं, जब वो FIFA World Cup खेलते हैं तो इसे टीम से खेलते हैं, तो आप ऐसे भी याद रहा हो तो इसके भी, अब यह तो PCR पहले आप याद कर लोगे, PCR, Pheophyce, Chlorophyce and Rodophyce, अब एक्जामपल कैसे करना है, तो पहला एक्जामपल आपको लेक्शन लिखना है, DLF से, जब आपका IPL स्टार्ट हो गया तो, IPL को सबसे पहले sponsor कर रहा था, वो DLF हो था, ठीक है, डैली में एक mall भी है, Slack City Mall करके है, कोई mall, तो वहां से भाब धियान रख सकते हैं, तो सबसे best होई है, DLF से, या IPL को इसने sponsor कर था, यह बहुत common word है, DLF से, तो DLF से, याद रखो, अब आगे में बताता हूँ, D से, Dictiota, L से, Laminaria, F से, Fucus, S से, Sargasum, E से, Ektocarpus, देखो, यह सब है ना, एक दो बार पढ़ोगे, question solve करोगे, तभी clear होगा, इसलिए बहुत जरूरी है कि आप question लगाना, C से, Chlorophyce, PCR में PCR, PCR, DLF से हो गया complete, अब C से, C से, CV, CS, US, फिर से, CV, Raman Scientist है, तो इनका नाम से, याद रखते हो कि, CV, Raman, चले, US, कहां चले, चले, US, CV, चले, US, या फिर, कोई नाम लख लो, चंदन वर्मा, चला, US, कुछ भी, CV, C, US, C से, Clamidominas, V से, Walvox, C से, Cara, U से, Eulotrix, SS, Pyrogara, अब आपका, Rodofyce का simple है, PG, square कर देना, दो बर P, दो बर G, PG, Pen Guest, होता है न, PG, तो, दो बर P, दो बर G मतलब, एक P से, Porphyra, एक P का, Polysiphonia, एक G का, Gracil Area, और एक G का, Gelidium, तो, आपका क्या क्या था, PCR Technology, P से क्या था, DLF से, दूसरा आपका क्या है, CV, चला, US, और तूसरा, क्या है, P, square, G, square, P, square, G, मतलब, दो बर P से होंगा, और दो बर G से होगा, ठीक है, अब, ब्राइवफाइटा में चलते हैं, ब्राइवफाइटा का दो क्लासेज बताएगे, NCIAT में, लिवर वोट, और मोजिजज, तो आपका, जो NCIAT में, एक्जामपल दिया हो, आपका MR, PSR, Hello Mr. Please Submit Feast, मान लो, किसी ने Feast Submit नहीं किया, कोई अपने College का, स्कूल का, तो उससे Feast मांगा जा रहा है, तो प्यार से हम बोलेंगे, Hello Mr. Please Submit Feast, तो उसमें आपको ट्रिक लिए लिखना है, कि Classes of, ब्राइवफाइट, लिवर वोट और मोजिजज, लिवर वोट और मोजिजज, तो क्या बोलना है, Hello, ऐसे additional Mr., Mr., अनको बोल रहे है, Please Submit Feast, Please Submit Feast, M से Markensia, R से Resia, ये complete होगा, P से P से Polytrichum, S से Sphagnum, और F से Funeria, देखो ये Sphagnum, Spirogyra, Sargasm, ये सब धिहान में रखना, क्योंकि कौन सा Algae है, कौन सा Bryophyta, ये ऐसे Sphagnum है, ये Sphagnum Bryophyta होता है, ये कहीं ये मत कर देना कि S से Sphagnum के जगह Spirogyra कर देना, तो गलत हो जाएगा, कि Spirogyra क्या होता है, वो Algae है, आपका, और ये Sphagnum Bryophyta है, इसलिए मैं बोल रहा हूं, कि ये पढ़ने के बाद आपको बार बार की, आप Question Practice करना, अब Teretophyte में चलता है, Homosporus Teretophyte और Heterosporus Teretophyte के Example, तो Homosporus के Example है, DLP, Distance Learning Program, अगर आप लोगों ने कोचिंग है, तो ये बहुत Common Word है, DLP, Distance Learning Program, यहाँ पर क्या होता है, कि Students generally अपने कोई Coaching Institute का DLP, जॉइन करते हैं, तो वहाँ पर उनको Study Material मिलता है, Test Series जॉइन करते हैं, य DLP से याद रहा हो, यह मास, M-A-S-S-W-L, मास यह मास वाज़ा, D से, Dryopteris, L से Lycopodium, P से Teres, Teretophyte है, इसे से नाम ध्यान रखना, M से, Marcellia, यह ध्यान रखना, Marcellia, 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 मत कर देना, क्योंकि Marcellia क्या होता है, Bryophyte होता है, Teretophyte हम पढ़ है, Marcellia, इसलिए मैंने बत Teretophyte, Teretophyte के classes, Teretophyte के 4 classes हो, 4 example है, NCID में देवे, तो पहला पढ़ना आपको, Spenopsida, Teropsida, Cylopsida, and Lycopodsida, तो कैसे याद करोगे, यह PP silent है, जिसको ऐसे कर लेना, एक trick है, कि Spen है आपका, इसको 4 को याद करने है, क्योंकि कैसे करोगो, सब पहले इसको याद करते है, Spen के terrorist है, S Silly के spelling, S-I-L-Y से, आप यहाँ पर समझो, ठीक है, Spen, Spen से आपको क्या रखना है, Spenopsida, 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 Spen से याद रखना है, Terrorist, T, T मतलब Teropsida, Teropsida, यह होता है, P, P silent है, तो यह P add कर दो, इसलिए, अगर Terrorist याद रहेगा, T याद रहेगा, T याद रहेगा, तो Terops, Teropsida, और T के आपको लगा देना, P, Silly, S-I, S-I, Sillopsida, लेकिन Real में क्या है, वो P स्टार्टिंग में, तो P तो silent है, इसलिए, हमने ट्रिक में include नहीं क्या, आप लगा देना, P, तो Spen के Terrorist, S-I-C-L-Y, Lee मतलब Likopsida, क्या मैंने बताया, Spen के Terrorist, Silly, Spenopsida, T से Terroropsida, आगे P लगा देना, आपको लगाना है, अब इसके एक्जामपल देखते हैं, एक्जामपल कैसे याद करोगे, तो Spenopsida का सबसे पहले, Spen का याद रखना, आपको एक्विसिटर, तो आपको अगर याद है, एक तो Enric Igles, करके, Enric करके हैं, तो बहुत famous pop singer है, Spen के हैं, वो, जिन्होंने बहुत famous गाना दिया है, जैसे कि Hero हो गया, Taken Back My Love है, यह से बहुत famous song है, Enric Igles का, या फिर आपने गिटार सिखदा जसील का गाना आया था, उसमें first line था, Enric Igles, The Hero करके कुछ ही था ऐसे, तो उसमें उन्होंने Enric Igles use किया था, तो मैं इसलिए ऐसे बता रहा हूं, कि आपको ये feel हो ज Panopsida, इस से Equisitum, जैसे भी आप याद रख सकते हो, तीक है, अब Terrorist, Teropsida, Pad, PAD, Cricket Legendary Pad पहनते हैं, PAD याद रखना पैड, कसी आज रखोंगे नाम से P से Taris, Taropsida से तो Taris, फिर Adiantum एक याद और D से Dry Up Taris, ये Taris, ये Taris, PAD Padman, ये movie भी नाम था, ऐसे भी कर सकते हो, तो Taris, Adiantum और Taris के आगे Dry Up Taris, ये हो गया, Silopsida नाम से है, Silopsida, Silotum, Silopsida, Silotum, ये Complete, और Lyco, Lycoposida, Salaginilla, और Lycopodium, Ls, Large Scale, किसी चीज़ का Production, Large Scale, बहुत जादे हैं, Large Scale बोलते हैं, Large Scale बोलते हैं, Large Scale, तो Ls, Ls, Lycoposida, L से आपका Lycopodium होगा, और S से आपका Salaginilla, ये ऐसे याद रख सकते हैं, तो तीन प्लांट लाइफ साइकल, प्लांट ये लास्ट टॉपिक है, इसके मतलब एक्जामपल आपको याद रखना है, तो तीन प्लांट लाइफ साइकल के बाहर है, Haplodipalantik, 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 Haplodipalantik और Diplantik, ये हैं से से लिए, अब पहला आपको है, ध्यान ऐसे स्पायरोगा है इंगलीज बहुत वेमाज इंगलेंड के क्लिकेटर थे बैटसम थे तो इंगलिस batsman Kevin Peterson is playing, या player, English batsman Kevin Peterson playing, क्या करता है, खेल रहे हैं, इस एक्टो कार्पथ, इसस bryophyte, इससे calc, P से polysophonia, P से tydofyte, सारे इक्जामपल मैंने इंक्लूट कर दिया है, ये सिस्टेमाटिक में नहीं था, कुछ इदर था, कुछ उदर था, तो आपको, और जितने बी एक तो एक भी बाहर नहीं है, जितने वीडियो में मैंने बनाए एक भी बाहर का एक्जामपल मैंने अभी तक नहीं बताया आपको एक तो कार्पस, ब्राइफाइटा, कैल, पॉलिसिफोनिया, टाइडोफाइट, कम्लीट हो गया, आप चलते हैं डिपलॉंटिक में, डिपलॉंटिक में, एजी, एफ, ए, गुड़ फ्रेंड, ऐसे धियान रख सकते हो, पहला है पॉरिफेरा का, तो पॉरिफेरा का ट्रिक करना आपको एसे याद करना है, क्या मतलब है, शिव सेना, आपको पता है शिव सेना, ने, बैचलर's in engineering je nay होते हैं, जैसे बीटेक होता है, य्ञccoli से बे, बैचलर's in engineering कीया, फ्रॉंट, एसे फ्रॉंट, Sw пом spen, स्पैन से किया शीव सेना इतना हो गया बैचलर्स इन इंजिनिरिंग किया काँ फ्रॉम स्पैन एस फॉर साइकॉन स्काइफा B से बाद स्पॉंज E से यू स्पॉंजया F से इस से पानजे दो जर्म स्पॉंज आप सिर्टे ला और व्याज़्दे लर्गी से रखेन को यद्यान रखना बाद से सत millimeter व्यूंजária Sbinutra रिडल्य ओम मा आयगोाड पापा आपने बदमार्श की तो आप मैं नहीं देखा गी आपके पापा भी है आप पीछे से देखते हो आपके पापा तो आप बोलो Oh my God पापा है इसका लगाद ओ माइगाट पी एपापा है ओफार और लिया M, Semindrina, G, Gorgonia, P, Phycilia, A, Adamsia, P, Pennatula, A, A, Aurelia, S, Hydra अब देखो इसका side का भी नाम है यहाँ पे, तो मैंने side नाम को इसलिए include नहीं किया, क्योंकि यह सारे नाम को include करूँगा ना, जो आप का trick बनेगा, वो बहुत complicated बन जाएगा, तो मैं नहीं चाहता हूँ कि इस चीज को मैं complicate करूँ इसलिए मैं हमेशा एक ही word को उठा करके बनाता हूँ यह दो चार word मिलाओंगा तो और hypothetical story create करूँगा इसमें और confusion होगा आप लोगों को मीं रे न को ब्रैंन गोल तो ब्रैंन को और मीं रिना यह देयान रखना अब Gorgonia C fan कैसे याद रख सकते हो GF से याद रख सकते हो G for Gorgonia F for fan Gorgonia fan यह ऐसे ध्यान रख सकते हो Ficelia P for Ficelia P से Portuguese Man of War Adamcia A में Adamcia आता एनिमोन में भी A आता यह ऐसे ध्यान रख सकते हो अब आप देखो Pan Natula Pan Natula को C fan बोलते हैं और Aurelia को बोलते हैं Jellyfish ए जे से याद रखना अब Tano 4 आमें कोई ट्रिक नहीं है दो एक्जामपल था Tano Plan and Plural Brachia अब चलते हैं Platy Helminthus में Platy Helminthus को क्या बोलते हैं Platy Helminthus को कैसे ट्रिक याद करना है तो Platy Helminthus में आपको फिजिक्स का टॉपिक की से द्यान रखना है P Physics Power Force Torque Physics Power Force Torque P for Platy Helminthus P से Planaria F से Fasciola and T से Tinea Physics Physics subject होता है ना Physics में आपको Power पढ़ना रहता है आपको Force पढ़ना रहता है आपको Torque पढ़ना रहता है यह सारा चीज़ पढ़ना रहता है ऐसे आप याद रख सकतो Physics में आपको पावर, Force, Torque Physics Power, Force, Torque जहांके P का मतला Platy Helminthus P से Planaria Fasciola, T से Tinea Fasciola, Liver Fluke, Tinea, Tape Worm, Tape Worm का Scientific के नाम है Tinea ध्यान रखना है यह भी एक बार Escalminthus, Escalminthus में हमको छोटा सब्स फ्यू अरहान किसी का नाम है अरहान का उसके आगे लिगा देना Few मतलब F E F से Philarial Worm, Philarial Worm का Scientific Name है Wocharia, Wocharia Bancrofty Escalminthus, Escalminthus का Scientific Name है Round Worm का तो आपका यह एक हो गया यह एक हो गया और यह एक हो गया यह ध्यान रखना Philarial Worm, Wocharia होता है, Escalminthus किसका है, तो Round Worm का और Hook Worm का क्या होता है Encyclostoma, Encyclostoma तो 3 Worm के बारे में है Hook Worm, Round Worm और Filareal Worm, तो कैसे याद रणा, Few Aran Filareal Worm का वचे एरिया, आड से आपको याद रखना है Round Worm, Round Worm का क्या है? आसकेरिस, और Hook Worm का Encyclostoma, इतना हो गया, अब देखो आनेलिडा में इसको शिंपल है पसंद नहीं है पसंद नहीं है पी से अर्थे लिए से अर्थे नेरिज और हिरो दिनेरिया को ब्लोड सकिंग लीज बोलते हैं अब तो आर्थरोपोड आर्थरोपोडा का बाल जुसके सर के बाल है ऐसे हाइपोटिटिकल है उसके क्या बाल है काला कलर का है तो B-A L अधिवाल काला C-A-L-L-A पाल, स्पैलिंग अगर नहीं कंफ्यूस हो जाए तो बॉल अथ्रोपोडा मालो कրकेट खेले गा बॉल से खेले गा तो किस कलर के बॉल से खेले गा तो ब्लैक कलर का ये इसका बॉल हो गया बॉल कि स्पेलिक क्या है? बि-A-double-L कौन सा कलर का है? ब्लैक कलर का डि-A-L-L बॉल बॉल कोन सा रणका था? काला C A L A जो आपका Qlex और Anophilia यह मॉस्क्यूटर है क्योंकि अनफिली मॉस्क्यूटर आप ध्यान रखा होगा अब देखना आपको यहां पर ध्यान रखना होगा कि बॉंबिक्स को सिल्क वाम एपिस हनी भी यह कॉमन है पता ही होगा लैसीफर एल से लैसीफर एल से लैक इनसेक्ट लोकस्ट ग्रेगरियस पेस्ट यह याद रखना आप यह सारे एंसेक्राइग लिवीग फॉसिल फॉसील की क्रैब लेविग फॉसिल क्यूंग लिविंग फॉसिल एल से याद रखना के सील किंग क्रैब लिविंग फॉसिल यह किसका ली मुलत के अंदर आ है तो आपका प्रिक में यह आ रहा है लेकिन आपको यह धियान में रखना हो यह सारा, यह बीना टुरिक का है क्योंकि अगर ट्रिक में इंक्लूड करूँगा तो बहुत complicated होगा जो कि मैं नहीं चाहता हूँ तो आपका trick में यह सब example आएंगे और आप एक दो बार पढ़ोगे और जब mcq solve पर हो थी सारे आ जाएंगे कि लैसिफर में लैकिन सेक्टाप को याद रखना है आप इस हनी भी को बोलेंगा ओहूं आप बंबिक्स, पेआम लीवाग लीव लाख जिंग क्रैब एडिसमाब को श्रीट कर दो कि अब चलते हैं यह मॉलस्का है P-Load as PC. Please load क्या जरना? PLEASE load secret of PC. प्राइवेट कम्पीटर. PC का कोई secret होगा आप यह मॉल्स का बोलेगा. PLEASE PLEASE load, L-O-A-D, load secret. ऐसे secret of किसका PC? P से PILA, L से LOLIGO, O से OCTOPUS, APLESSIA, DENTILIUM CPI, PINK TADA CHEITO, PLULE यह ऐसे कर सकते हो और इसका भी नाम है है आपको याद हो जाएगा जैसे पिला का applesよう होगी स्क्वाइड हो सेहहर سेटीयार सेंब्सेयार सेट रहाए कि यह कर रहाओ वह दिया रहन रखना है आपको यह द्करना ऐस्से और इससे आपको पड़ना तो याद हो जाएगा है मिकार्टा बस बैलेनोग्लोसस और शाको फले अब आपका चलते हैं इकानोडविकर्विक्अ के इकानोडविक में याद रखने आ आपको सी ओफ a American University American University निए सॉरी ऑफ अमेरिकन अकेडमी ऐसे ध्यान रख सकते हो CEO of American Academy University नहीं है CEO, CEO of American Academy AA C for Kukumeria E for Echinus O से Ophura A से Antidone A से Asterious Asterious है Asterious को आप देखो Starfish बोलते हैं Antidone को C Lily बोलेंगे Ophura, Brittle Star Echinus, C Urkin Kukumeria में कुकुमबर आ रहा ऐसे Ophura का Brittle Star Brittle Star Brittle Star Ophura ऐसे ध्यान में रखते हो Antidone Last आपका है Cordata Cordata को यहाँ पर तीन बार्ड में डिवाइड के हमने Euro Cordata, Cephalo Cordata What इवरेटा Euro Cordata को हम बोलते हैं Tuning Tuning Carta Gensi A.T. में है तो द्हान में रखना है Tuning Carta इसको भी बोलते हैं ठीक है अब Cephalo Cordata Euro Cordata दोनों को हम बोलते है Proto Cordata यह भी ध्यान रखना इन दोनों को हम क्या बोलते है Proto Cordata Euro Cordata के एजामपल Saed है Cephalo Cordata के एजामपल Bal Bal इसके भी बालों के बारे भी बताना है यहां पर S से Selpa A से Ascadia D से Dolulum B से Branchiostoma A से Amphioxus L से Lensulate ऐसे ध्यान रख सकते हो तो देखो जैसे मैंने आपको एक्जामपल बताया तो कुछ-कुछ जैसे यहां पर है कि MCQB Solve करना Cyclos Tomata का याद करना है Cyclos Tomata का याद करोगे My Harry Potter Life My Harry Potter Life MHPL My Harry Potter Life M4 Mixing S से Hackfish P से Petromyzon L से Lamprey Mixing का ही नाम है आप Hackfish और Petromyzon को ही हम बोलेंगे Lamprey यह ध्यान रखना अब चलते हैं Condriatus में Condriatus में C से Condriatus है कोई एक इंडिविजन नाम याद रख लो किसी का याद है तो मैंने यहां एक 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 चाया के लिए यह जस्ट एक hypothetical है अफेंड नहीं होना है तो कोई चाया नाम की पाटिकलर रटकी है और कोई पाटिकलर उससे कुछ बोल रहा है चाया उपको कायर केरड़न में क्या एक ग्रेट वाइट शार कि ट्राइगॉन पोसेस स्टिंग रहे इंपोर्टेंट है इंडे एक्जाम में आया भी हो है प्रिस्टिस सॉफिस स्कॉल्योड़न डॉक्फिस डॉन डॉक दिहान रखना है और टॉर्पीड़ो तो हेल्फ चाहिए ऐसे दिहान रखना है बी-सी हेल्फ चाहिए बी-सी-एच-ई-ए-ल हेल्फ चाहिए सी से कतला पी से टेरोफाइलम से लेवियो ई से एक्जोकिटस से हिपोकेंपस सी से क्लेरियस तो देखो इसका यह मैंने इसलिए यह जो ट्रिक बनाई है यह 息ार यह जिसकह जो और भी नाम आपका जग जो है जैसे कि आम मालो जो आपका नाम होता है सारा नाम को इन्क्लूड नहीं किया है देखो यहां बीटा फइटिंग फिज बोलते हैं क्योंकि और हो मिक्स करोना तो BC health चाहिए, beta, clarius, hippocampus, यह हो जाएगा, अब beta के आगे आगे आपको ध्यान रखना है fighting fish और यह आपको तभी clear होगा जब आप MCQ solve करोगे, तो इसलिए मैं बोराँ, MCQ ज़रो solve करना, fighting fish, clarius, magur, magur, cm से ध्यान रख सकते हो, hippocampus, sea horse, executors flying fish, यह क्या होता है, flying fish होता है, labio, rohu, terophyllum, angel fish, p, a, f, puff, बालो में puff होता है न, लड़किया generally बनाती है, terophyllum, piece terophyllum, ace angel fish, हो गया, cutla, cutla, यह ध्यान रखना, rohu, flying fish हो गया, flying fish किसको बोलते है, executors, executors flying, एक दो बार बोलोगे, MCQ solve याद हो जागा, c हो इसको बोलते, claris, magur, और beta fighting fish, कैसे याद रख सकते हो, beta, beta भी बोल सकते हो, beta fighting, beta में सा जो लड़ाई करेगा, beta fighting, यह हो गया, अब amphibia में चलते है, amphibia कैसे या टूटा हुआ है, टूटा हुआ, ribs, r-i-b-s, hyla, tree frog, tree frog, इसको एकी चीज, टूटा हुआ मतलब, hyla लिखा हुआ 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 है, हम tree frog बोलते है, यह ध्यान रखना है, एकी चीज है, टूटा हुआ, tree frog, hyla, यह हो गया, अब रहना, जब बचपन से आपने पढ़ने पढ़ पत्या रोग, frog का scientific name, रहना टिगरी ना, तो रहना से आपको frog ध्यान रखना है, अब i से, एक्थियोफिस, b से, buffo, buffo, और s से salamander, salamander में salamandra, salamander, salamander, यह ध्यान हो जाएगा, buffo, toad, यह ध्यान रखना, और यह बहुत important आपको है, कि limbless amphibia, को हम बोलता है, एक्थियोफिस, एक्थियोफिस, L-I, limbless amphibia, L-A-I, lie, L-A-I, आपको याद रखना है, यह बहुत important है, lie word, limbless amphibia, एक्थियोफिस, आर से रहना frog का हो गया, यह हैलाट्रिक frog, अब देखते है, एप्स में, तो एप्स में ध्यान रखना, सपना चौदरी से, सपना, और इसम कंप्योटर, PC में, किसको देखा, Apes देखा, यह याद हो जागा, Apes का एप्सका एक्जामपल है, S, P, N, A, सपना, C, सपना, C, से, सपना, C, से, चौदरी ने, PC, में क्या देखा, Apes, Apes का एक्जामपल है, S से, स्टुथियो, P से, सिटाकूलम, N से, बिखना, A से, आपटन त्रिक के चक्कर में मत पढ़ना क्योंकि ट्रिक भी कॉम्लिकेटेट हो जाता है एक टाइम पर अगर सब कुछ ट्रिक से याद करोगे तो श्टूथियों को ऑस्ट्रिच सिटेकुलापी से पैरोट यह न्यू और यह न्याद रखना वेरी नाइज वी से वल्चर एंसे न्यो और देख लेता है तो गूंऊए ऑफ से पहले हैं अपका सच अगर करोगे तो हों आप याद ऐसे न याद रेक सकते ही वेरी नाइज 2 वह रिया इस याद रख भात नहाना है 505 बात बाद ऑभर की यहेरी नाइज बेई बहरे नाज में एक डापॉरर्ट आज व비र्यकंश ह बात बता रहा हूं वेरी नाइस बैटिंग हैंड ऑप क्रिस क्रेंस न्यूजलेंड के ओल लेंडर है जो क्रिकेट देखते हैं उनके लिए हैं नहीं तो सबसे बेसिक आप ऐसे याद रखो वेरी नाइस फिर बात है बीटिस नहाना और चार वर्सी एक दो तीन चार वी से वा घ्राइब क्रोकोडाइब क्रोकोडाइल बूलते हैं चैलोट्ल को गार्डन लीजाट लीजार जर उते हैं चैम यानगो ट्री लीजाट लीजाट इसको बोलते हैं तो चैमैलियों को बोलते हैं चdessis को ब्यूठ चैमिल्यूं को भी टर्टल क्यूक्ека आपको दोचाब स् cultivated से तरड़ से पसंसे टर्ट टोइश टीफार ट्रक्रीष टूड़ टीष टॉड़ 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 टीफीफ़ टॉड टॉड़ टॉड़ अलिगेटर बंगारस करेठ नाजा कोबरा और वाइपर आप देखो मैमल्स का लास्ट का क्या है प्राइम प्राइम मिनिस्टर ने सी एम को एम्प्लॉई बोनस ओफर किया प्राइम मिनिस्टर हमारे ने आपके स्टेट के चीफ मिनिस्टर को क्या किया इम्प्लॉई बोनस ओफर किया इम्प्लॉई बोनस ओफर प्राइम मिनिस्टर ने किसको चीफ मिनिस्टर को क्या किया इंप्लॉई बोनस ओफर किया, P से टेरोपस, M से मेक्रोपस, C से कैमिलस, M से मकाका, इसे क्वस, B से बैलेनोप्टेरा, बैलेनोप्टेरा और O से औरनिथो रिंकस, यह बहुत इंपोर्टन्ट है, क्योंकि यह एक ऐसा मैमल है, जो कि ओ भी पूरस होता है, प्यूकि हम जानते हैं, जो मैमल होता है, वह भी पैरस होता है, लेकिन आपका यह कुशन बहुत इंपोर्टन बन रहा है, यहां पर कौन से ऐक ऐसा मैमल है, जो कि आपका ओवी पैरस मैमल होता है, तो आपको धियान रखना है, और निथो, रिंकस, और जिसका नाम है, प्लैटिपस, यह भी तो आपका ओप्शन में यह भी हो सकता है, यह भी हो सकता है, आपको यह ध्यान में रखना है, और निथोरिंकस और प्लैटिपस तो टेरोपस को फ्लाइंग फॉक्स बोलेंगे मैक्रोपस को कंगारू कैमिल कैमिलस नाम से ही कैमल मकाका मंकी को बोलते हैं एकक्वस होर्स को एकक्वस अपने पढ़ावगा हो इवोलुशन में बैलन अप टेरा ब्लू वेल यह तो ट्रिक से हो गया कि पी एम ने इसके साथ ही कुछ और भी एंसे टीमर्स को ट्रीक में इंक्लूड नहीं गया क्योंकि यह बेसिक होता है आपको पता ही मैमल्स क्या क्या हो चकते हैं तो आपका रैट हो गया डॉग हो गया गया cat हो गया elephant हो गया dolphin हो गया tiger हो गया lion हो गया यह lion है तो lion का scientific name क्याहता panthera lion को बोलते है panthera tigris तो lion tiger यह हो गया अब आपको dolphin, dolphinus, elephant, fallis, cat, dog, canis, ratus तो यह सीधा नाम है यह तो आपको एक थोड़ा ध्यान रखना हो कि dog का नाम है canis और cat को fallis बोलते हैं इस सब इनका scientific name है cat, fallis, dog, canis, c, d से canis, d से dog, f से fallis, c से cat यह भी ध्यान रखना है यह दो एक दो बार पढ़ोगे तो मैंने बताया आपको mcq solve करोगे, मैं बार बर इसलिए बोल रहा हूँ आपको सारे चीज़ में की वह बहुत जरूरी होता है कि आप जब तक mcq solve करोगे, अगर mcq solve कर लिया आपने इसके example के तो आपका यह कहीं नहीं जाएगा, कहीं नहीं भूलोगे और neat में question इससे आते ही आते हैं ठीक है, पहला topic आता है यहाँ पर आपका roots की example और modification of roots की example तो roots की example आपको तीन roots की बारे में बताए गया, tap root, adventitious roots and fibrous root अब देखो, उसको कैसे याद करना है तो एक छोड़ा सा trick है उसको example भी आ जाएगा, यहाँ पर मैंने adventitious को include किया यहाँ f से fibrous और t से tap root, तो आप मान लो जो देख रहे हो आप individual, आप अपने college, sorry college ने, school के यहाँ जहाँ पर कोचिंग पढ़ते हो, वहाँ के top पर हो, तो आपने को exam में फिर से top मार दिया, तो आपकी मम्मी आपके पापा को बोलेंगी, A, G, मेरे बेटे या बेटी, A, G, मेरे बेटे, A, G, मेरे बेटे ने यहाँ लिख लेना आप जब आप पढ़ देख तो, फिर वहाँ top मार आ, A, G, मेरे बेटे ने ऐसे ही add करना है, फिर वहाँ top मारा, A for adventitious, G for grass, M for monster, बन्यान ट्री हो गया आपका जो होता है अब है फाइब्रस वीट और टी से टैप रूट के एक एक ग्जामपल आपका है मस्टर्ड तो यह आपको ध्यान रखना है अब मौडिफिकेशन पढ़ते हैं तो कोई किसी चीज का मौडिफिकेशन अगर अगर होगा तो वह कोई किस सबसे पहला है कि टैप रूट मोडिफाई होगा किस लिए की फंसन के लिए तो कौन सा फंसन कर रहा है यह तो मौडिफिकेशन आप टैप रूट फॉर्ट फॉर्ट का इक्जामपल है टर्णी और कॉनिकल रूट का एक्जामपल है कैरोट कैसे याद रखना है आपको तो से केला याद हो गया अब आपको नयपीः फॉर्ण याद करना मैपी फॉर्म याद करोगा अबे नापताओ अगर आप्टे वी देखते हो ग атवी तो आपसे नयपे फ्चू तो नाप से अपेफॉर्म तॉल से टडरनी पहना सुआ अब देखना मोडिफिकेशन पॉन सब आप रूट फॉर रेस्पाइरेशन नियूमेटोफोर इसके एक्जामपल है राइजोफोरा यह धान भी रखना जो एक ही ऐसे आप याद कर सकते हो अगर याद नहीं हो रहा तो पी एनार से याद रखना नियूमेटोफोर राइजोफोरा मैं तो ऐसी बोलूगा आपको कि ए इडवैन्टेशिस रूट का मौटिफिकिस्ट हो रहा है यह भी मौड़िफाई होगा तो प encont wurde करेंका क्या resonate पहला है कि monitor पिलोफीन और जो यहां पर आप इससे और आपकर त्यूपे बन्चो उप एगशामपल और शुखर के आपको इसको याद रखना स्मस से आ सैंहा और M से मेज और S से सुगर केन प्रॉप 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 के एक्जामपल एक है बन्यान यह ऐसे ध्यान रख लेना अगर याद नहीं कर अगर एस ट्रिक चाहिए तो पब से याद रख ना पब जी याद रख सकते हो कुछ भी अब है अब हमें पढ़ना है मोडिफिशन स्टेम तो सबसे पहला अंडर ग्राउंड मोडिफिशन फंसन क्या करेंगे यह फूड श्टोर करेंगे वेजट एन वेजटेटिव प्रोपागेशन तो फूड का पहले देखते हैं फूड के लिए क्या यह कंटिन का जोन हम मैंने नाम दिया यहां पर केंटिन में क्या हो क्हाना ही ले मॅन जाएगा तो कौं जा रहा है तरून और आपके नीट में भी आया हुआ तो आप यहां पे एक बार जरूर पढ़ लेना स्टॉलन में है जे पी एफ जे फोर जास्मीन पी फोर पैपर मीट और एफ से फ्रैग एरिया वाइल्ड स्टॉबेरी कैसे याद रखोगे तो स्टॉलन स्टील चोरी से आ रहा है कहीं चीज जैसे कोई इंडिया के स्टेट जैसे के जम्मू हो गया आपका जम्मू पुलीस फोर्स स्टॉलन जम्मू पुलीस फोर्स या फिर जहरकंड पुलीस फोर्स कैसे भी याद रख सकते हैं सकर सकर के एक्जामपल है बनाना बी पी सी एम पाइनेपल सी से क्राइजन्थमम एम स कैसे याद रहोगे तो देहो भी से biology, physics, chemistry, maths biology, physics, chemistry, maths यह सारे subject क्या है जो कि स्ट्रेंड सक्थ यह क्या करते है मारलो ऐसे स्ट्रेंड इसे पढ़ने में नहीं लगता होगा तो उनके लिए एक terminology होता है कि यह biology, physics, chemistry, maths, यह सारे से subject नहीं बहुँत टफ होते हैं सक सकर से इतना होगे offset offset आपको याद रखना है E-P E-Cornia और P से Pistia तो इसको कैसे याद रख सकते हो off याद रखना और episode याद रखना off मतलब offset और episode में से E से आपको याद रखना E-Cornia और P-I-S से याद रखना आपको Pistia off episode E-Cornia और Pistia गलती होगी आप दोगो aerial modification में stem tendril ये इसके कोई ट्रीक नहीं क्योंकि ये common है आपका stem tendril आपने देखा होगा गौर्ड बीटर गौर्ड जनरली अब आपका grape vines, cucumber, pumpkin, watermelon ये सब कैसे होते हैं आप tendril के form में होते हैं आपने अपने लाइब में जरूर देखा होगा इन सब का पेड तो इसके लिए कोई आपका definition नहीं है तो आपको tendril में आपको ये पढ़ना है ध्यान रखना अब thorn, thorn में citrus and bog and willia, तो कैसे याद रखोगे thorn, thorn movie होती है तो कहां लगती है जनरली, cinema hall में लगेगी तो thorn big cinema ये याद रखना, thorn big cinema, movie होई, b से bog and willia और c से citrus, फाइलो clad for photosynthesis, अब इसका क्या फंसर ना photosynthesis, तो ये आपको याद रखना है P, E, O, P, O, P for phyloclade, P for photosynthesis, perform करेंगे example, E से euphorbia और O से पुलिशा देखो, ये एक बार आप पढ़ोगे और जरूर MCQ को solve करना क्योंकि उसके बिना नहीं होने वाला है आपको, confused होगे इतने साथ trick है, लेकिन यही अगर MCQ solve करोगे तो सारथ trick आपको आराम से आपको mind होगे और यहाँ से need से question जरूर आएगा एक याद दो देखने देख लेना आप अब फारो टेक्सी जो कि आपका arrangement of leaves on stem होता है इसमें तीन टाइप्स है वोल्ड, alternate, opposite तो आपको तीनों कैसे याद रखे होगे तो वाव, W-A-O, वाव से याद रखना है, वोल्ड, alternate, and opposite अब आपकी example है, वोल्ड में एक ही है, अलस्टोनिया इसमें तीन ह सी और सीजी, तो एलस्टोनिया नाम की एक कोई लड़की है, यह लड़की है, जनरली समझो, ठीक, एलस्टोनिया जिसने MSC किया, MSC आप चानते हो, Masters in Science, जैसे 12 होता है, उसके 20 होता है, उसके MSC होता है, जनरली मैं भी कर रहा हूं अभी, एलस्टोनिया, MSC, एलस्टोनिया MSC, from CG, चंडी गड़, CG, CG for, CG for चंडी गड़, या फिर 36 गड़, कुछ भी, तो, एलस्टोनिया ने क्या क्या म Scary का, कहा से CG, अलस्टोनिया तो एक ही होगी, आपको क्या रखना, वाउ, ढू, याद रखने लिए, अप क्या रखना, एलस्टोनिया, अलस्टोनिया ने क्या कि msc क्या msc कहां से क्या cg चंडीगड एलस्टोनिया के एक्जाम्पल कम्प्लीट हो गया जो आपको वोल्ड फाइलोट्रेक्सिको अल्टरनेट में आपका msc है तो m for mustard s for sunflower c से china china rose देखो यह china rose आ गया मैं एक और चीज़ बता रहा हूँ आपको कि आगे china rose बहुत बार आएगा तो आपसे और एक बर कुश्चन भी किया को कि बारे में कि बता पर दहना ऊक्ता इससे चाया रोज मिलको क्या यह सी से चायना रोज ऑगे से बहुत कुछ मिले हैं आपको यहीं पर मिल गया चैना रोस किसमें आएगा अल्टरनेट में और C से क्या है कैलोट्रॉपीस किसमें आएगा अपोजीट और G से गवाबा अगर इसको भी क्लियर करना है तो आपोजीट में याद रखना चैना C A L A काला गहरा अपोजीट काला गहरा यह भी धिहान रख सकते हो काला में C A L आएगा काला तु काल टक क यह कॉमन है काला तो केलोट्रॉपीस ऐसे धिहान रख सकते हो अगर आपको क्फूजण हो सीज़ी में क्योंकि दो-दो बास्ती है तो यहीं ध्यान रखना आपको की चायना रोज इसमें आएगा तो यह कैसे आप समझोगे जब तक आप सॉल्व नहीं करोगे तो इसलिए मैं बोलता हूं आपको बार-बार की या-bialateral symmetry एक्टिनोम और मैं चिल्ली क्या याद रखना मैट चिल्ली मैट चिली और पीजी बीसी पीजी बीसी कोई भी पीजी बीसी ऐसे भी एप प्लीज गीब बीसी एसे मतलि या फिर अगर आपको फूल्ल याद रखना तो प्लीज गीब बिटकोईं बिटकॉइन एक हो ख्रीज गीब बीट्कॉइन शल्ग इसमस्टड छी चिल्ली या फिर पी से पी डिसे ग्ल्मोर्फि बी से बीन और सी से चैसिया एले कैसिया यहां पर यहां पर आपका चांडा रोज नहीं आ यह ध्यां रखना सी चैसिया है हो अब टाइपस of flower तो types of flower तीन type के हैं hypogynos, perigynos बहुत important है यह topic very important hypogynos perigynos, ipigynos, इसको बोलेगे superior overi, half inferior बोलते हैं यह धियान रखना और inferior यहाँ पे NCRT में है आपका half inferior यह धियान रखना यह half superior नहीं, inferior अब इसको याद रखना को VCM, RP, PGC एक terminology Kollege पुरा में बता रहा हूं कैसे याद रख सकता है क्या मैंने बताया हाइपोगैनर . पैदि गनज़ेंस और इपिगानर यह होक्या हाइपो पैडिगानर स्कृति बिहार आपको ब॥। बुटान के CM का नाम है हाइपोथर्टिकल सोचना है राम प्रशाद पांडे और वो कौन से है जनरल के टेगरी से विलॉंग करते हैं तो आपका क्या है हाइपो गाइनस, पेरी गाइनस और इपी गाइनस आपको मैंने क्या पता है कैसे याद रखना है कि भुटान के CM क्या है, नाम क्या है राम प्रशाद पांडे भुटान के CM, राम प्रशाद पांडे क्या है, कौन से कैटेगरी के हैं जनरल कैटेगरी अब फूल फर्म देते हैं तो B से आपका होगा ब्रिंजल C से आपका होगा चाइना रोज यह दियान में रखना चाइना रोज, M से मस्टर्ड और R से होगा रोज, P से आपका होगा प्लम, P से पीच, G से आपका होगा गवाभा, C से होगा आपका कुकुम्बर, तो दो दो बार C आ रहा है, तो इसलिए मैंने बताया आपको चाइना रोज में धियान देखना है, यहा मैं आपको याद रखना है, सबसे पहला और एक है कल्वा नाम है, जनरली जो लोग यह कल्वा बहुत common word होता है, तो आपको कल्वा पता होगा, जो जनरली जिनका dark color होता है, उनको कल्वा बोलता है, बहुत सारे common language है, तो कल्वा वर्इज से ध्यान रख सकते हैं साबुँ ह किलवा का मतलब CAL से होगい आपका केलोट्रॉपिस C-A-L-V-A C-A-L से याद रखना आपको केलोट्रॉपिस क intent iç होता का वैलोट synthesis तो पहले आपके याद होगल कैलवा से क्वैल याद रखना क्वैसelye कर 90 दिशन सकत्य सबक्नाब क्वैलोट चाइनिज लेडी को एक चाइनिज लेडी है वो क्या कर रहे है टेकिंग केर केर कर रहे है तो चाइनिज लेडी टेकिंग केर है किसका केर कर रहे है इंडियन सिनेमा गर्ल हमारे इंडियन सिनेमा गर्ल क्या नाम है विद्या बालन वी से विद्या बी से बालन और पी से परिन तो CL Chinese lady taking care आप लिख देना जैसे मैं बोल रहा हूँ ना आप लिखते जलो Chinese lady taking care Indian cinema girl विद्यावालन प्रियंका और जहां पर मैंने आपको dark किया है तो यह आपका एस्टिवेशन जैसे कि यहां पर dark है आपने कौन पढ़ा कौन सा पढ़ा वैलवेट तो आपका twisted है तो twisted का एक्जामपल है चाइनीज लेडी चाइनीज से आपको feel आ रहा है चाइना का तो चाइना रोज आएगा यहां पर यह दिहान देनी की बात है चाइना रोज यहां आ गया अब L से ladies finger T से twisted हो गया C से cotton अब चाइनीज लेडी टेकिंग केर एक साथ ही यह twisted का सार एक्जामपल है तो twisted का कौन कौन से एक्जामपल हो गया चाइना रोज लेडी लेडी स्फिंगर और C से cotton चाइना रोज के साथ cotton आ रहा है यह दिहान रखना अब ICG Indian Cinema Girl जो मैंने बत IC Imbricate C G C for Cassia और G for Gulmohar यह बार ब यह देखो आपका C से कैसिया आ गया C से चाइना रोज भी था C से cotton भी था लेकिन ICG का जो है IC Imbricate Imbricate के एक्जामपल C G गुलmohar के साथ क्या आएगा कैसिया यह दिहान देने की बात है और यह twisted के साथ एक चाइना चाइनीज लेडी टेकिंग केर में twisted में एक चाइना र विद्या बालन पागल वी से वेक्जिलरी वेक्जिलरी के एक्जामपल B not P हो गया आप अंड्रोसियम में भी आपके NCI पे दिया हुआ है तो आपको यह ध्यान रखना है एक ही लेंगेज मेरे चाचा ने DP दुर्गापुजा जनरली दसेरा को दुर्गापुजा भी बोलत पी तो आपका मेरे चाचा से हो गया मोनोडल्फर्स और दिया दियाद फ़िए पी ने खरीदा PC फिर आपका आगया पॉली दल्फर्स के एक्जामपल यह सिट्रस साइट्रस यहां भी दो बार सी आया गया इसलिए मैं भी बताया कि चाचा रोस पर आपको ध्यान दे रहा ह मेरे चाचा ने दुर्गव पूजा में खरीदा P.C. M.C. क्या मोनोडलफर, D.C. डायडलफर, P.C. पॉलीडलफर इसका एग्जामपल क्या है यह चैना रोजस में आएगा अब डायडलफर में एग्जामपल आपका P. और पॉलीडलफर के एग्जामपल C. से सिट्रस इसे बोल दूसरा आपका P. अपीफाइलस के एग्जामपल ली और अपीपेटलस में ब्रिंजल कैसे ध्यान रखना रखना तो अपीफाइलस में डबल आ आ रहा रहा है यहापे भी आपको ऐसे सौचना है यह ली में आपने अगर ऐसे कर दिया यह ध्यान रखना P. पेटलस ब्रिंजल पैटल में यह ला रहा है यह द्यान रहा है इसलिए आप ऐसे याद कर सकतो एपिफाइलस में लल और लिली में लल करके नसे हो गया अब प्लेसेंटेशन यह बहुत इंबॉर्टन टॉपिक है तो प्लेसेंटेशन कैसे याद रखना है तो मैं इजी ट्रिक बता र प्लेसेंटेशन के नीचे दियान रखना है नहीं कि आरता मीप फेस्वेक मटस कहना ढेंगर थो कि नीच लिया है तो मैप नीचे देख लेते हैं यह दो पाट मिए कर दिया मैप फेस्वोग मैं ठीबूग मैप मैप फेस्वग์ मैं नहीं पी पी कि कि याद रखना आपको पापा हुमारे पापा ठीक है पापा और अब देखो पापा के बाद एक यहां पर है एम है P TLC AM DPMS है तो क्या है PAPA AM AM सुबा का टाइम होता है तो PAPA हम जनरली क्या होते है सुबा के टाइम TV देखते है तो TV में जनरली वो न्यूज है तो एक न्यूज चैनल है The Learning Channel तो आप यहाँ से याद रखते हो कि PAPA The Learning Channel देखने का Morning के टाइम है P for PAPA TLC The Learning Channel PAPA P से The Learning Channel The Learning Channel TLC देखने है AM Morning Time में तो full form देखने हैं P से P का TLC मतलब The Learning Channel जो मैंने बता आपको Tomato L से Lemon C से आगया है यहाँ पर चैना रोज यहाँ पर एक ही C है तो यहाँ पर इसका मतलब क्या है चैना रोज ही होगा अब यहाँ देखना पराइटल AM जो मैंने बता M में पी मैप फिर PAPA TLC AM P Tomato Lemon Channel A से Argymon और M से Mustard यह Mustard भी ध्यान रखना अब देखना Facebook तो Facebook पे जनरली हम DP डालते हैं तो आपने Facebook पे अपने DP को अप्लोड किया और वो जो DP का साइज है वो Medium Size का है तो आपको ऐसे याद रखना है Phase Book पे आपने क्या डाला? DP और वो कौन से Size का डाला आपने? Medium Size का तो DP देखते हैं D for Dianthus P से Prime Rose और M for Marigold से स्वारी Marigold सनफ्लावर तो क्या मैंने बताया जल जल देखते हैं PAPA The Learning Channel AM पापा सूबा में The Learning Channel देखते हैं और आप इसके आगे क्या लगा होगे? M, A, P, Map और आपका Facebook F, B Facebook पे हम लगाते हैं DP और वो कौन से Size का है? Medium Size का है DP आपका Medium Size D for Dianthus P से Prime Rose और Medium Size M for Marigold S for Sunflower ठीक है? अब फैवेसी अब देखो आपको Family के देखते हैं तो फैवेसी, सॉलेनिसी और लीलियसी के एक्जामपल जल्दी जल्दी देखते हैं तो फैवेसी में देखो क्या है? P.O.D.FFM तो फैवेसी में आपको धिहान रखना है कि जनरली जो शराब होता है शराब का एक और वर्ड होता है दारू भी बोलते हैं लोकल लेंग्विज में तो आप किसी एक पार्टिकुलर को बोल रहे हो कि P.O.D.R.U. फिर फोडना मिरर P.O.D.R.U. फिर फोडना मिरर क्योंकि जाएसी बात है अगर कोई जरूरत से ज़्यादा ड्रिंक कर लेता है तो वो अपने कंट्रोल से बाहर में हो जाता है तो यह जनरल वर्ड है कि क्या ध्यांड में रखना एक वर्ड P.O.D.R.U. फिर फोडना मिरर P.E.O.P.O.D. से दारू P.O.D.R.U. क्या करना फिर फोडना मिरर P.E.O.D.R.U. अडिबल ओईल और्नमेंटल डाई फाइवर फोडर मैडिसीन तो देखो जनरली एक्जामपल में कभी यह दे देंगे या फिर इसके जो पार्टिकुलर इसमें और भी एक्जामपल से वो भी देंगे और्नमेंटल में याद रखना आप स्वीट पी और लुपीन अब है इंडिगो, फोरा, सन हैल, सन हैंप, सिस बैनिया, ट्राइफोलिया, मुलाइटी तो यह भी थोड़ा याद करने में कॉंपलिकेटड होगा तो एक और ट्रिक देख लो छोटा सा SST is pro-level SST, जनेरली जे आप 9-10 में पढ़ते होगे SST, तो सोचल साइंस का जुछ सब्यट है तो SST is pro-level क्या याद रखना आपको SST, I से याद रखना Is pro-level S for sun-hemp S for सिस बैनिया, T से ट्राइफोलियम, I से इंडिगो फोरा P से, P, Sweet P generally और ल से लुपिन क्योंकि मैंने इसलिए बता दिया क्योंकि आपका ये भी ग्जामपल देगा और बोल देगा कि इसका इस एक्जामपल आपको फैबसी का सारा एक तो ये ट्रिक से कर सकते हो प्योडारू फोर्ड ना मीरर ये एक दो तीन ये जो दो तीन है ये कॉमन वर्ड एक कॉमन देखो szolah 16 Okay dots 16 साल की kulit किया नाम उसका बेला एंच्वर्या ने क्या काया ने आलू टोमेटें ब्रिंजल चिल्ली खाई क्या कैंदानू ख्या तोमेटें ख्या ब्रिंजल ख्या चिल्ल्य ख्यां तब पेटू हो गई्व तुन साल की बेला साल से याद रखना को solenacy अंदर आगा बी से बैला बैला मतलब बैला डोना ऐस्वरिया अश्वगंधा यह हो गया आलू पोटेटो हो गया टोमेटो टमाटर ब्रिंजल चिली यह नॉर्मल लिया है खाई तब तब टी से टोबैको पेटू मनदा पी से पिटूनि यह सारे एक्जांपल किसे solenacy तोमेटो ब्रिंजल पोटेटो फूट की तरह व्यूज करते हैं चिली यह स्पाइस बैला डोना अस्वगंधा अश्वगंधा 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 मैडिसीन टोबैको एज़ा फ्यूमिगेटरी और पिटूनिया औरनमेंटल कैसे याद रखोगे 16 साल की बेला है सुरिया ने आलू टोमेटो ब्रिंजल चिल्ली खाई तब पीटू हो गई जो जो मैंने अंडरलाइन किया है वह सब कहीं मतलब है बांकि यह सब ऐसे ही एड किया वर्ड को अब लास्ट हम चलते हैं लीली एसी ली नाम की को काटा वेजिटेबल ग्लोरियस जो लिल्ली खुबसूरत ग्लोरियस जो है उसने क्या काटा वेजिटेबल और काटा के सब्सक्राइब को सी एटी ए काटा ग्लोरियस लिली ने काटा वेजिटेबल जहांके लिली का मतलब लिली एसी हो गया ग्लोरियस मतलब ग्लोरियोसा ग काटा C A T से Tulip A से Alloy और A से Asparagus जो कि Asparagus यूज़ होता है as a vegetable यही देखो Glorious Lily ने काटा vegetable तो देखें यह जो vegetable है यहाँ पर जो आप एक ही साथ ही है जैसे कि यह देखो vegetable Asparagus example है तो यह आपका याद हो गया Glorious Lily ने काटा क्या काटा? vegetable तो vegetable का आपका यहाँ पर एक example हो रहा है asparagus यह आपको याद रखना है A से आपको याद रखना Alloy T से आपको याद रखना Actiulip और C A से इसको जो आपका यह है तो इसका pronunciation है काल्चूसीन क्या बोलते हैं इसको? काल्चूसीन काल्चूसीन autumn nail काल्चूसीन इसका ऐसे pronunciation होता है काल्चूसीन आपकी मर्जी आप कैसे प्रनिंशेट कर सकते हो तो glorious lily ने काटा vegetable glorious gloriosa L से लिली और आपका यह C A T A A से मतलब काल्चूसीन autumn nail यह पूरा हो गया काल्चूसीन काल्चूसीन autumn nail बार-बार बोल रहा हो आपको भी याद हो जाए T से tulip A से alloy A से asparagus जो की यूज़ उड़ता है as a vegetable good ornament कौन कों से यूज़ उड़ता है as a tulip and gloriosa source of medicine as a alloy alloy यूज़ उड़ता है आपका vegetable में आगया asparagus जो ट्रिक में मैंने include कर जाता है glorious lili ने और आपका ये call to scene आपका हो गया call to scene autumn nail ठीक है I hope की वीडियो पसंद आया होगा अगर वीडियो पसंद आया है तो प्लीज आनको लाइक करना share करना subscribe करना thank you